विपिन थरेजा से 25 लाख रुपए की फिरौती का मामला, व्यापारियों ने की बैठक, आरोपियों की गिरफ्तारी न होने पर 27 नवंबर को व्यापारी सम्मेलन करेंगे धरना। नमस्कार, मैं हूं आपके साथ कनिका अरोरा और आप देख रहे हैं Har Khabar Haryana. तो बुलेटिन की शुरुआत करते हैं हम बड़ी खबरों के साथ। एक तरफ बेरोजगारी से लोग परेशान हैं, वहीं दूसरी तरफ बढ़ती महंगाई ने भी लोगों का जीना मुहाल कर दिया है। वहीं अंबाला के नारायणगढ़ में लोग बढ़ते सब्जियों के दाम को लेकर के बेहद परेशान हैं। आपको बता दें कि टमाटर 80 से 100 रुपए तक बिक रहा है, तो वहीं मटर भी 100 रुपए किलो बिक रही है। इसके अलावा टिंडे 120 से 140 किलो, तो भिंडी 60 से 80 रुपए किलो बिक रही है। वहीं आम आदमी का कहना है कि महंगाई चरम पर है, सरकार को इस पर कोई कदम उठाना चाहिए। तो बढ़ती महंगाई को लेकर के लोग बेहद परेशान हैं। वहीं अंबाला के बाद अगर अब रेवाड़ी की बात करें तो रेवाड़ी में भी बढ़ती महंगाई की मार देखने को मिल रही है और महंगाई का सीधा असर लोगों की जेब पर पड़ रहा है और लोग सब्जियां भी अब कम खरीद रहे हैं। बाजार आए लोगों का कहना है कि महंगाई रोज बढ़ रही है, जिसके चलते हालात खराब होते जा रहे हैं। सब्जी दुकानदारों के मुताबिक पहले सब्जियां बाहर से आ रही थी और अब शादी विवाह का सीजन चलने की वजह से अब सब्जियां शादी की पार्टियों में खरीद ली जाती हैं, जिसकी वजह से आम लोगों को महंगी मिल रही है। रेवाड़ियों में मंडियों में मटर 120, टमाटर 60, शिमला मिर्च 60, टिंडा 60, गोभी 40 रुपए किलो, प्याज 40 रुपए किलो, तो वहीं आलू 35 बताए जा रहे हैं। लौकी का दाम 30 रुपए तक पहुंच गया है, बैंगन 30 व गाजर 40 रुपए के हिसाब से मिल रही है। तो आज इस कार्यक्रम में हम बढ़ती महंगाई को लेकर के बात कर रहे हैं। लगातार जो महंगाई है वो दिन पर दिन बढ़ती जा रही है, ऐसे में लोगों की जेब पर इसका सबसे ज्यादा असर हमें देखने को मिल रहा है। हमारा नंबर टीवी स्क्रीन पर हम फ्लैश कर रहे हैं, आप भी हमसे जुड़ सकते हैं और हमसे अपनी एडवाइस जो है वो साझा कर सकते हैं। 01204039931 पर आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं और आप इस पूरे मामले पर क्या कुछ एडवाइस देना चाहते हैं या आपकी क्या कुछ अपील है सरकार से, उसको लेकर के हम आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। आपका क्या कुछ कहना है इस पूरे मामले पर, क्योंकि महंगाई दिन पर दिन बढ़ती जा रही है, ऐसे में आप क्या कुछ अपील करना चाहते हैं सरकार से, इसको लेकर के आप हमको फोन कर सकते हैं और हर खबर हरियाणा के माध्यम से हम आपकी बात सरकार तक पहुंचाएंगे। महंगाई ने लोगों की कमर तोड़ कर रख दी है। आपको बता दें कि सीधा असर आम जनता की जेब पर पड़ता हुआ नजर आ रहे हैं। ऐसे में सब्जियों के दाम काफी तेजी से बढ़ते जा रहे हैं, जिससे लोग अब सब्जियां भी कम खरीद रहे हैं। बता दें कि टमाटर के दाम भी काफी तेजी से बढ़ते जा रहे हैं। इसी के साथ ही मटर की बात अगर हम करें तो मटर के दाम भी काफी तेजी से बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं। सभी सब्जियों की अगर बात की जाए तो दाम काफी तेजी से बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं। जहां एक और पेट्रोल डीजल की बात करें तो पेट्रोल डीजल के दाम कम हुए, लेकिन वहीं सब्जियों के दामों की अगर हम बात करें तो इसमें कुछ भी राहत नहीं दी गई है। ऐसे में आम जनता बेहद परेशान है। लगातार हम टीवी स्क्रीन पर अपना नंबर फ्लैश कर रहे हैं, 01204039961 पर आप हमें कॉल कर सकते हैं और आपकी क्या कुछ अपील है सरकार से आप हमें बता सकते हैं। हर खबर हरियाणा एक एक बात सरकार तक पहुंचाएगा और महंगाई को लेकर के भी अपील करेगा कि आम जनता को जितनी परेशानी हो रही है उसको कम किया जाए। तो रेवाड़ी की भी हमने बात की थी, बढ़ती महंगाई देखने को वहां पर भी मिल रही है और महंगाई का सीधा असर अगर हम बात करें तो आम जनता की जेब पर पड़ता हुआ नजर आता है। और आपको बता दें कि बढ़ती महंगाई की वजह से लोग भी अब सब्जियां जो हैं वो कम खरीद रहे हैं। बता दें कि बाजार आए लोगों का कहना है कि महंगाई रोज बढ़ती जा रही है, दिन पर दिन सब्जियों के जो दाम हैं वे बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं। ऐसे में आम लोग जो हैं वो सब्जियां अब कम खरीद रहे हैं, जिसके चलते हालात काफी खराब होते जा रहे हैं। सब्जी दुकानदारों के मुताबिक पहले सब्जियां बाहर से आ रही थी और अब शादी विवाह का सीजन चलने की वजह से अब सब्जियां शादी की पार्टियों में खरीद ली जाती है, जिसकी वजह से बता दें कि आम लोगों को ये जो सब्जियां हैं वो महंगी मिल रही हैं। तो सब्जी विक्रेताओं का भी साफ तौर पर यही कहना है कि महंगाई काफी तेजी से बढ़ती जा रही है, जिसकी वजह से सब्जियों के जो दाम हैं वह बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं। लगातार हमारा नंबर टीवी स्क्रीन पर फ्लैश हो रहा है, 01204039931 पर आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं और सरकार से आपकी क्या कुछ अपील है इसको लेकर के आप हमें बता सकते हैं। बाजारों में भी अगर हम बात करें तो सब्जी के ठेलों पर भी अब जो भीड़ है वो कम देखने को मिल रही है। जहां एक और सर्दियों में अगर हम बात करें तो टमाटर के दाम बेहद कम हो जाते हैं, लेकिन टमाटर का दाम 80 तक पहुंच गया है। ऐसे में दिन पर दिन जो दाम है सब्जियों के वो बढ़ते जा रहे हैं। लोगों के लिए ये बेहद परेशानी बनी हुई है।
माफ कीजिएगा, टमाटर के दाम की अगर बात करें तो अब 80 से बढ़कर वह 100 रुपए किलो तक पहुंच गए हैं। साथ ही मटर के दाम की अगर हम बात करें तो 100 रुपए किलो मटर बिक रही है। इसके अलावा अगर बात की जाए शिमला मिर्च की तो शिमला मिर्च 60 रुपए किलो बिक रही है बाजारों में। गोभी की बात की जाए तो गोभी का दाम 40 रुपए किलो पहुंच चुका है। और हमारे साथ एक दर्शक इस वक्त जुड़ गए हैं गुरुग्राम से, आशीष, उनका मैं रुख करूंगी। आशीष, दिन पर दिन महंगाई बढ़ती जा रही है, ऐसे में लोग बेहद परेशान हैं और वह सरकार से ये अपील भी कर रहे हैं कि इस महंगाई को कम किया जाए जिससे जनता को थोड़ी बहुत राहत मिले। आप क्या कुछ कहना चाहेंगे?
मैम, सबसे पहले तो मैं आपका आभार जताता हूँ कि आपने इस मुद्दे पर अपनी ये मुद्दा उठाया। आपको आवाज़ मिल रही है मेरी?
आशीष, आपकी आवाज हमारे तक नहीं पहुंच पा रही है। फिलहाल आशीष से संपर्क नहीं हो पा रहा है। तो जैसा कि जानकारी हम आप तक पहुंचा रहे हैं कि लगातार सब्जी मंडियों में अगर हम बात करें तो अब सब्जी के दाम काफी तेजी से बढ़ते जा रहे हैं। ऐसे में आम जनता को काफी ज्यादा परेशानी हो रही है। लोगों की अगर हम बात करें तो वह सब्जी भी लेने से अब कतराते हुए नजर आ रहे हैं। वह लोग सब्जियां भी अब कम खरीद रहे हैं। तो वह सरकार से ये अपील कर रहे हैं कि तुरंत इस पर कुछ एक्शन लिया जाए और महंगाई जो है उसको कम किया जाए ताकि आम जनता को थोड़ी बहुत राहत तो दी जाए। लगातार हम अपना नंबर टीवी स्क्रीन पर फ्लैश कर रहे हैं, 01204039931 पर आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं और आपकी क्या कुछ एडवाइस है वो आप हमसे साझा कर सकते हैं। तो सब्जियों के दामों की अगर हम बात कर लें तो बता दें कि रेवाड़ी की अगर बात की जाए तो मंडियों में मटर 120 रुपए किलो बिक रही है। टमाटर की बात करें तो टमाटर 60 रुपए किलो दिया जा रहा है। साथ ही शिमला मिर्च की अगर हम बात करें तो शिमला मिर्च 60 रुपए किलो बिक रहा है। वहीं गाजर की बात की जाए तो गाजर 40 रुपए किलो के हिसाब से मिल रही है। लगातार जो दाम है सब्जियों के वो दिन पर दिन बढ़ते जा रहे हैं। ऐसे में ये लोगों के लिए बेहद समस्या बनती हुई नजर आ रही है।
आप देख सकते हैं तस्वीरों में भी कि सब्जी मंडियों में भी अगर बात की जाए तो पहले जो भीड़ देखने को मिलती थी वह भीड़ भी अब देखने को नहीं मिल रही है, क्योंकि लगातार सब्जियों के जो दाम है वो इतनी तेजी से बढ़ रहे हैं कि आम लोग अब सब्जी भी नहीं ले रहे हैं। इससे सब्जी विक्रेताओं को भी अगर बात करें तो काफी ज्यादा नुकसान है और आम लोग भी अब सब्जी लेने से पीछे हटते हुए नजर आ रहे हैं। 01204039931 पर आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं और आप क्या कुछ कहना चाहते हैं इस पूरे मामले पर हमें बता सकते हैं। एक तरफ तो बेरोजगारी है, वहीं दूसरी ओर बात करें तो महंगाई इतनी तेजी से बढ़ रही है कि लोगों के लिए जीना जो है वो काफी ज्यादा मुश्किल हो गया है। अंबाला के नारायणगढ़ में लोग बढ़ती सब्जियों के दाम को लेकर के बेहद परेशान हैं। टमाटर के दाम आपको बता दें कि नारायणगढ़ में 80 से 100 रुपए किलो तक पहुंच गया है। वहीं मटर की बात की जाए तो मटर 100 रुपए किलो बिक रही है। इसके अलावा टिंडे 120 से 140 किलो पहुंच गए हैं। वहीं हरी सब्जियों में भिंडी की भी अगर हम बात करें तो 60 से 80 रुपए किलो भिंडी बिक रही है। आम आदमी का यही कहना है कि महंगाई काफी चरम पर है, सरकार को इस पर कोई ठोस कदम उठाना चाहिए, क्योंकि आम जनता के लिए ये बेहद मुश्किल भरा समय है, क्योंकि बेरोजगारी भी दूसरी तरफ देखने को मिल रही है, लोगों के पास जॉब्स नहीं है। ऐसे में एक और कोरोना काल के बाद अगर हम बात करें तो काफी परेशानियों का सामना भी लोगों को करना पड़ा और इस बीच महंगाई जो है वो इतनी तेजी से बढ़ रही है कि लोगों के लिए मुश्किल जो है वो और बढ़ती नजर आ रही है। पेट्रोल डीजल के दाम भी इतनी तेजी से बढ़े, लेकिन फिलहाल पेट्रोल डीजल के दामों में कुछ राहत दी गई है। तो आम लोगों का यही कहना है कि जिस तरीके से पेट्रोल डीजल के दामों में थोड़ी बहुत राहत दी गई है, वैसे ही सब्जियों के दामों में भी कुछ राहत दी जानी चाहिए, क्योंकि बाजारों में अब जो भीड़ है, सब्जी मंडियों में अब जो भीड़ है वो देखने को नहीं मिल रही है। लोग कहीं ना कहीं अब सब्जियां जो हैं वो कम खरीद रहे हैं, क्योंकि दाम जो है वो इतनी तेजी से बढ़ते जा रहे हैं कि लोगों के लिए बेहद दिक्कत बनी हुई है। साथ ही साथ अगर सब्जी विक्रेताओं की भी बात की जाए तो उनका भी यही कहना है कि पहले सब्जियां बाहर से आती थी, अब अगर बात की जाए तो शादियों में जो सब्जियां हैं वहीं से खरीद ली जाती हैं, जिसकी वजह से आम लोगों को जो है वो सब्जियां काफी ज्यादा महंगी अब पड़ रही हैं। ऐसे में सरकार को इससे रिलेटेड भी कुछ सोचना चाहिए और आम जनता को कैसे राहत दी जाए इसको लेकर के बातचीत करनी चाहिए।
01204039931 पर आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं और आप इस पूरे मामले पर क्या कुछ कहना चाहते हैं हमें बता सकते हैं। हर खबर हरियाणा आपकी आवाज सरकार तक पहुंचाएगा और इस पूरे मामले पर अगर बात करें तो क्या कुछ राहत दी जाएगी, इसको लेकर के भी बातचीत जरूर की जाएगी। रेवाड़ी में भी सब्जियों के दामों की हमने बात की तो मटर के दाम वहां पर 120 रुपए किलो है। टमाटर की बात की गई तो टमाटर 60 रुपए किलो बिक रहा है। साथ ही शिमला मिर्च की अगर हम बात करें तो शिमला मिर्च 60 रुपए किलो वहां पर बिक रही है। और हमारे साथ एक दर्शक इस वक्त जुड़ गए हैं भिवानी से, अंकित। अंकित का मैं रुख करूंगी। अंकित, आप इस पूरे मामले पे क्या कुछ कहना चाहेंगे?
महंगाई लगातार बहुत ज़्यादा बढ़ रही है। पहले से देखिए आप सीएनजी के दाम, पीएनजी के दाम, पेट्रोल डीजल के दाम कितने बढ़ रहे थे, वो तो अलग बात है। दिवाली पर थोड़े से दाम कम किए, मतलब सरकार जो है महंगाई बढ़ा ज़्यादा रही है, कम कम करती है। अब देखिए सब्जियों के दाम कैसे आसमान छू रहे हैं। आप बताइए कि हमारे जैसा जो आम आदमी है वो कैसे जिएगा, उसके लिए कितनी मुश्किल हो रही होगी आप खुद समझ सकती हैं।
जी
तो सरकार को कुछ ना कुछ ऐसा करना चाहिए ताकि ये जो महंगाई लगातार बढ़ रही है इस पर कुछ ना कुछ अंकुश लगे। देखिए बहुत ज़्यादा परेशानी होती है, सरकार को अब इस पर विचार करना चाहिए। अब आलू देखिए, आलू 30 से 40 रुपए किलो आलू बिक रहा है, टमाटर 60-70 रुपए किलो बिक रहा है, गोभी की बात करें, बाकी जो सब सब्जियां हैं कैसे आसमान छू रही हैं। तो सरकार को महंगाई पे लगाम लगानी चाहिए मैडम, और ये सरकार को इस पर ध्यान देना होगा। अगर नहीं ध्यान नहीं देगी तो हमारे जैसे जो आम आदमी ना वो ऐसे पिसते रहेंगे। पहले पेट्रोल डीजल के दाम बढ़े, सीएनजी के दाम बढ़े, रसोई गैस के दाम आप बढ़ाते जा रहे हो, अब सब्जियों के दाम लगातार बढ़ रहे हैं।
जी
तो भाई आम आदमी जो हमारे जैसा है वो तो हर चारों तरफ से पिस रहा है ना। तो सरकार को इस पर कोई ना कोई संज्ञान लेना चाहिए और तभी हमारे जैसे लोगों को राहत मिल पाएगी मैडम।
बिल्कुल बिल्कुल अंकित, बहुत बहुत शुक्रिया आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए। तो भिवानी से हमारे साथ दर्शक जुड़े, उनका भी यही कहना है कि सरकार को इस पूरे मामले पर कुछ सोचना चाहिए, इस पर बैठक होनी चाहिए और आम जनता को राहत है जो दी जानी चाहिए, क्योंकि महंगाई जो है काफी तेजी से बढ़ती जा रही है, जिससे लोग बेहद परेशान हैं। लगातार हमारा नंबर हमारी टीवी स्क्रीन पर फ्लैश हो रहा है, आप हमें कॉल कर सकते हैं। 01204039931 पर आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं और आपकी क्या कुछ एडवाइस है आप हमसे साझा कर सकते हैं।
जहां लोग एक तरफ तो बेरोजगारी से बेहद परेशान नजर आ रहे हैं, लोगों का यही कहना है लोगों के पास जॉब्स नहीं है। कोरोना काल की वजह से अगर हम बात करें तो लोगों को काफी ज्यादा परेशानियों का सामना करना पड़ा। पिछले 2 साल से लोगों को बेहद परेशानी होती हुई नजर आ रही है और ऐसे में इस बीच महंगाई जो इतनी तेजी से बढ़ रही है, इसके लिए वे चाहते हैं कि सरकार इस पर कुछ सोचे, कुछ विचार करे और महंगाई को कम करे। और एक और दर्शक हमारे साथ विवेक इस वक्त जुड़ गए हैं। विवेक, आपकी क्या कुछ राय है?
देखिए, हम आप तो यही कहना चाहेंगे मैडम कि लगातार सरकार महंगाई बढ़ाते जा रही है। पहले पेट्रोल डीजल के दाम लगातार बढ़ रहे थे और अब इसके सब्जियों के भी दाम बढ़ने लगे हैं। और जितनी भी चीजें हैं बाजार में, कुछ भी जाते हैं तो आज जो सामान हमको जिस रेट पे मिलता है, अगले दिन जाते हैं तो उसका दाम बढ़ गया होता है। तो ये बड़ी समस्या हो गई है।
जी
हम लोग को पता नहीं होता, रोज बाजार में कुछ न कुछ नए दाम आ जाते हैं। आज टमाटर 70 रुपए मिल रहे थे, फिर पता चलता है अगले दिन जा रहे बाजार में तो 120 रुपए। हम घर से 70 रुपए लेकर निकले होते हैं, वहां जाते हैं तो पता चलता है कि हमें 50 रुपए का ही टमाटर खरीदना पड़ रहा है। तो बहुत समस्या हो जाती है मैडम। इस तरह से अगर जब तक फिक्स रेट नहीं होगा, कुछ ऐसे नहीं होता है, तब तक तो हम नहीं समझ पा रहे हैं हम लोग की महंगाई से राहत मिल पाएगी। और सरकार को जरूर महंगाई की दिशा में काम करना चाहिए, महंगाई को कम करना चाहिए, क्योंकि कमाई भी घटते जा रही है और महंगाई भी बढ़ते जा रही है।
जी
कोविड के बाद से जब से कोरोना काल आया, रोजगार चले गए, हम लोग के धंधे लुट गए, सब कुछ हो गए, बर्बाद हो गए, सड़क पर आने जैसे कगार हो गए। और अब रोज इस तरह से सब्जियों के भी दाम अगर इस तरह से रोज बढ़ते रहेंगे मैडम, तो हमको नहीं लगता कि हम लोग जिंदा भी रह पाना हम लोगों के लिए बहुत आसान होगा।
हाँ बिल्कुल विवेक, फिलहाल बहुत बहुत शुक्रिया आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए। तो तमाम दर्शक हमारे साथ जुड़ रहे हैं, उनका भी यही कहना है कि आखिरकार सरकार को इस पर भी सोचना चाहिए कि सब्जियों के दाम जो है इतनी तेजी से बढ़ते जा रहे हैं, आखिरकार सरकार इस पर कुछ विचार क्यों नहीं कर रही है, महंगाई को कम क्यों नहीं कर रही है। दर्शकों का भी यही कहना है कि कोरोना काल के बाद से अगर हम बात करें तो रोजगार नहीं रहा है, लोगों की जॉब्स चली गई हैं, सारे काम धंधे ठप पड़े हुए हैं। ऐसे में आखिरकार लोग कमाए कहां से और खाएं कैसे? इस महंगाई के बीच में अगर बात करें तो लोगों को बेहद परेशानी हो रही है। लोगों का यही कहना है एटलीस्ट एक दाम तो फिक्स कर देना चाहिए। दिन पर दिन जो दाम है वो सब्जियों के बढ़ते जा रहे हैं, जिससे लोगों को बेहद परेशानी हो रही है। दर्शकों की सरकार से यही अपील है कि एटलीस्ट सब्जियों के जो दाम है उनको एक फिक्स कर देना चाहिए कि इस दाम पर सब्जी मिलेगी, क्योंकि रोजाना सब्जी के जो दाम है वो बढ़ते ही जा रहे हैं, घटने का नाम नहीं ले रहे हैं। ऐसे में तमाम लोगों को काफी ज्यादा दिक्कतें हो रही हैं। आखिरकार मिडिल क्लास लोगों की अगर हम बात करें तो वह कैसे खाए पिए, और जो गरीब लोग हैं वह तो सब्जी खाने का सोच भी नहीं सकते अगर इस तरीके के दाम रहेंगे तो।
हमारे साथ एक और दर्शक इस वक्त जुड़ गए हैं, चरण। चरण, आपकी क्या कुछ राय है?
मैडम जी की बताऊं, बहुत बुरा हाल कर दिया इनने तो। इससे बढ़िया तो हमारी कांग्रेस सरकार थी, जो बात है। हुड्डा साहब थे उस टाइम पे इतनी महंगाई नहीं हुई और इतनी अच्छी चीजें थी उस टाइम पे। बीजेपी ने आके तो बेड़ा गर्क कर दिया, कुछ भी समझ में नहीं आ रहा मैडम जी की बताऊं। चटनी तो रोटी खाने ताई भी हम तो परेशान हो रहे हैं, चटनी तो भी नहीं खा सकते, इतना बुरा हाल कर रखा है। बताओ सब्जियां पे इतने महंगे रेट कर दिए, हम कमा में के खा में के।
जी
मैडम जी सीत रोटी खा रहा हूं 2-3 दिन तक, सब्जी नहीं बनी घर में।
जी
सरकार डूबेगी जी, बता दी। हम भूखे रह सकते हैं ना तो सरकार गिरा भी सकते हैं।
बिल्कुल चरण, हम आपकी बात सरकार तक पहुंचाने की कोशिश करेंगे। फिलहाल बहुत बहुत शुक्रिया आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए। तो तमाम दर्शक हमारे साथ जुड़ रहे हैं, उनका यही कहना है कि आखिरकार सरकार इस पर क्यों सोच विचार कुछ नहीं कर रही है और महंगाई को कम क्यों नहीं किया जा रहा है। दिन पर दिन सब्जी के दाम बढ़ते जा रहे हैं, इससे आम लोग काफी ज्यादा परेशान हैं। दर्शकों का यही कहना है कि एक दाम तो फिक्स कर देना चाहिए कि इस दाम पर सब्जी मिलेगी। रोजाना सब्जी के दाम बढ़ते जा रहे हैं, ऐसे किस तरीके से काम चलेगा। तो ऐसे में दर्शकों का यही कहना है कि महंगाई को फिलहाल कम किया जाए। और एक और दर्शक हमारे साथ जुड़ गए हैं सोनीपत से चंदन, उनका मैं रुख करूंगी। चंदन, आपकी क्या कुछ राय है?
महंगाई जो ऐसे बढ़ रही है ये लोगों के लिए बहुत ज्यादा चिंता का विषय बनती जा रही है और इससे निजात दिलाने के लिए सरकार को कदम उठाने चाहिए जिससे लोगों को इससे राहत मिले। बस सर यही कहना चाहूंगा।
बिल्कुल चंदन, बहुत बहुत शुक्रिया आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए। तो तमाम दर्शक जैसा कि हमारे साथ जुड़ रहे हैं, आप सभी लोग हमारे दर्शकों को भी सुन रहे होंगे, उनका यही कहना है कि महंगाई को कम किया जाए, सरकार को इस पर सोच विचार कुछ करना चाहिए। जिस तरीके से पेट्रोल डीजल के दामों में थोड़ी बहुत राहत आम जनता को दी गई है, ऐसे ही सब्जियों के दामों की अगर बात करें तो उसमें भी कुछ राहत दी जाए, क्योंकि इसका सीधा असर अगर हम बात करें तो लोगों की जेब पर पड़ता हुआ नजर आ रहा है। लोग सब्जियां भी कम ले रहे हैं। सब्जी मंडियों में भी जो भीड़ पहले देखने को मिलती थी वह भीड़ अब देखने को नहीं मिल रही है। तो आम जनता का यही कहना है, सरकार से वह यही अपील कर रहे हैं कि महंगाई को लेकर के कुछ ठोस कदम सरकार को उठाना चाहिए और महंगाई को कम करना चाहिए, क्योंकि सब्जियों के दाम है वो दिन पर दिन बढ़ते जा रहे हैं। एक और तो जहां लोगों का ये भी कहना है कि लोगों के पास जॉब्स नहीं है, सब काम धंधे ठप पड़े हुए हैं, ऐसे में आखिरकार आम जनता कैसे खाए। मिडिल क्लास लोगों के बारे में भी सरकार को सोचना पड़ेगा। तो रसोई का जो बजट है वो पूरी तरीके से महिलाओं के लिए भी अगर हम बात करें तो बिगड़ता हुआ नजर आ रहा है, क्योंकि सब चीजों के दाम जो हैं वह बढ़ते जा रहे हैं। चाहे तेल की बात करें, गैस की बात की जाए, सब्जियों की बात करें, सब चीजों के दाम काफी तेजी से बढ़ गए हैं। इसलिए आम जनता का अब यही कहना है, एक ही अपील वह सरकार से करते हुए नजर आ रहे हैं कि महंगाई को थोड़ा कम किया जाए।
लगातार हमारा नंबर टीवी स्क्रीन पर फ्लैश हो रहा है, 01204039931 पर आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं और आपकी क्या कुछ एडवाइस है इस पूरे मामले पर आप हमसे साझा कर सकते हैं। चलिए एक बार फिर से सब्जी के दामों की बात अगर हम कर लेते हैं तो टमाटर 80 से 100 रुपए किलो तक अब बिक रहा है। मटर की बात की जाए तो मटर के दाम 100 रुपए किलो तक पहुंच गए हैं। इसके अलावा अगर हम बात करें टिंडे की तो 120 से 140 किलो तक पहुंच गए हैं टिंडे के दाम। साथ ही भिंडी की बात करें तो 60 से 80 रुपए किलो अब भिंडी बिक रही है। हमारे साथ एक और दर्शक इस वक्त जुड़ गए हैं जगाधरी से नीरज, उनका मैं रुख करूंगी। नीरज, आपकी क्या कुछ राय है?
पहले मैं मैडम आपको नमस्कार करता हूँ और आपके चैनल को, सब मीडिया वालों को, क्योंकि आप एक आम आदमी की बात भी रख रहे हो। मेरा सवाल यह है कि मैडम मैं एक यमुनानगर के अंदर प्राइवेट इंस्टीट्यूट में पीएन का काम करता हूँ। मेरी सैलरी 10,000 से भी कम है। उस सैलरी में ना तो मैं अपने बच्चों को पाल पा रहा, ना मैं सब्जियां खरीद पा रहा, ना मैं अपने मोटरसाइकिल में तेल भरवा पा रहा। मेरी आपके चैनल के माध्यम से ये विनती है कि जितने भी प्राइवेट इंस्टीट्यूट में 10वीं पास माली पीएन लग रहे तो उनकी 20,000 रुपये सैलरी करे सरकार, तब जाके हम सब्जियां ले पाएंगे। हम अपने बच्चों को नहीं पाल पा रहे मैडम इस सरकार के होते।
बिल्कुल नीरज, बहुत बहुत शुक्रिया आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए। तो तमाम दर्शक हमारे साथ जुड़ रहे हैं, दर्शकों का यही कहना है कि सरकार को कुछ सोच विचार करना चाहिए, महंगाई को कम करना चाहिए, क्योंकि लोगों को घर परिवार पालना भी बेहद मुश्किल हो रहा है, क्योंकि महंगाई इतनी चरम पर है कि आम लोग सब्जी भी अब नहीं खरीद रहे हैं इतना। ऐसे में लोगों की सरकार से बस एक ही अपील है कि जिस तरीके से पेट्रोल डीजल के दामों में हमें थोड़ी बहुत राहत दी गई है, उसी तरीके से सब्जियों के दामों में भी कुछ राहत दी जाए, क्योंकि महंगाई से दिन पर दिन लोग बेहद परेशान हो रहे हैं। आप हमें कॉल करें 01204039931 पर आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं और आप इस पूरे मामले पर क्या कुछ एडवाइस देना चाहेंगे, सरकार से आपकी क्या कुछ अपील है, आप हर खबर हरियाणा पर अपनी बात रख सकते हैं। और एक और दर्शक इस वक्त गुरुग्राम से हमारे साथ सनी जुड़ गए हैं, उनका रुख करेंगे। सनी, आपकी क्या कुछ एडवाइस है?
राय मैडम, ये महंगाई बहुत ज्यादा हो रखी है और ये मतलब सब्जी, अब गरीब आदमी तो सब्जी खरीदना भी उसके लिए बड़ा मुश्किल हो गया। 100 रुपए किलो टमाटर है, बताओ। इसमें महंगाई बहुत ज्यादा हो रखी है और ये मतलब सब्जी, अब गरीब आदमी तो सब्जी खरीदना भी उसके लिए बड़ा मुश्किल हो गया।
जी बिल्कुल सन्नी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद, आपने अपनी एडवाइस हमारे सामने रखी और सरकार तक हम आपकी बात पहुंचाने की पूरी कोशिश करेंगे। तो बढ़ती महंगाई के मुद्दे पर हमने बात करी, तमाम लोगों से हमने बात करी है, तमाम दर्शक हमारे साथ जुड़े हैं, वे यही कहते हुए नजर आ रहे हैं कि सरकार को इस मामले पर कुछ सोचना पड़ेगा, कुछ सोच विचार करनी चाहिए, एक बैठक करनी चाहिए जिससे महंगाई थोड़ी कम हो, क्योंकि पेट्रोल डीजल के दामों में हमें थोड़ी बहुत राहत दी गई है। इस हिसाब से उनका यही कहना है कि सब्जियों के दामों में भी थोड़ी बहुत राहत तो आम जनता को दी जानी चाहिए। आप हमें कॉल कर सकते हैं 01204039931 पर और आपकी क्या कुछ एडवाइस है आप हमसे साझा करें, क्योंकि एक और बेरोजगारी से भी लोग बेहद परेशान हैं, वहीं दूसरी ओर महंगाई इतनी तेजी से बढ़ रही है, आखिर आम जनता करे तो क्या करे। चलिए फिलहाल इस कार्यक्रम में बस इतना ही। कल एक बार फिर से हाजिर होंगे एक अलग मुद्दे के साथ और आपसे बातचीत करेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया।